हेलो स्टूडेंट्स, मैं विक्रांत सर। इस वीडियो में हम आपके सोशल स्टडीज़ के इलेवेंथ लेसन Natural Disasters इस लेसन के ऑब्जेक्टिव्स लर्न करेंगे। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, ईयर्स में ईयरफोन लगाकर सुनिए ताकि आपका ध्यान इधर-उधर ना जाए और वीडियो में जो भी मैं आपको समझा रहा हूँ वो डायरेक्ट आपके ब्रेन में जाए, क्योंकि ये लेसन आपके आने वाले टेस्ट में आने वाला है। तो शॉर्ट में इस वीडियो को ध्यान से सुनिए, ध्यान से देखिए। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया, ये लेसन है आपके सोशल स्टडीज़ का Natural Disasters। इस वीडियो में हम सिर्फ ऑब्जेक्टिव्स करेंगे, लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स के लिए हम अलग दूसरी वीडियो बनाएँगे। तो देखिए, लेसन के स्टार्टिंग में ही एक क्वेश्चन दिया गया है, तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ सकता है, फोटोज आ सकती है और उनके नाम आपको लिखने पड़ सकते हैं। तो देखिए, चलिए हम रीड करते हैं। Look at the pictures given below and answer the following questions. Look at the pictures मतलब पिक्चर्स की तरफ देखो। गिवन बिलो मतलब नीचे दिए गए, बिलो मतलब नीचे होता है और गिवन मतलब दिए हुए। And answer the following questions, फिर उनके नीचे जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उनके आंसर्स देना है। फॉलोइंग मतलब नीचे। क्वेश्चन आपको रीड करना आना चाहिए और हर एक वर्ड का मीनिंग आपको पता होना चाहिए ताकि क्वेश्चन आपको समझ आए। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, name, name the natural disasters shown below. Name मतलब नाम दो, Natural Disasters, इन नेचुरल डिजास्टर का नाम लिखो। शोन, शोन मतलब दिखाए गए, दिखाए हुए, और बिलो मतलब पता ही है आपको। Name the natural disasters shown below. So पता ही है आपको, ये अर्थक्वेक है। स्पेलिंग आपको लर्न करनी है, E A R T H, earth, earth की स्पेलिंग तो आपको पता ही है। Q U A K E, Q U A, Q U A K E, quake. लेकिन ये दोनों वर्ड्स साथ में जुड़े हैं, ठीक है, अलग-अलग लिखेंगे तो वो गलत होगा। तो अर्थक्वेक ये कौन से, कौन सा नेचुरल डिजास्टर है? अर्थक्वेक।
यहाँ पर पानी ही पानी दिखाई दे रहा है आपको, गाँव में पानी घुस गया है, तो ये फ्लड है, F L double O D flood. Then ये यहाँ से लावा निकल रहा है बाहर, तो ये है वोल्केनो। स्पेलिंग याद रखना है, V O L C A N O, V O L C A N O. कहाँ पर ए कहाँ पर ओ, बराबर ध्यान से याद रखना है। अगर एक भी ओ ए इधर उधर हो गया तो वो रॉन्ग होगा। Volcano, flood, F L double O D flood. So आपको याद रखना है। और इन Natural Disasters के अलावा दूसरा भी नेचुरल डिज़ास्टर की फ़ोटो आती है एग्ज़ाम में, क्वेश्चन पेपर में, तो उसका भी नाम आपको लिखना आना चाहिए। ओके, तो आप अदर Natural Disaster के भी फ़ोटो आप देखकर रखें। फिर दूसरा क्वेश्चन है, do these natural disasters have any impact on our surroundings, yes और नो? इम्पैक्ट मीन्स प्रभाव, परिणाम। सराउंडिंग्स मीन्स हमारे आजू बाजू पर, हमारे आजू बाजू का जो परिसर है वो है हमारा सराउंडिंग्स। तो इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि इन Natural Disasters का हमारे सराउंडिंग्स पर कोई असर पड़ता है या नहीं पड़ता? यस या नो में आंसर दो। तो आंसर क्या आएगा? यस। होता ही है, बहुत उथल पुथल मच जाती है अगर any of the natural disaster अगर आता है तो बहुत बड़ी उथल पुथल होती है हमारे सराउंडिंग्स में। ओके, अब नेक्स्ट देखिए, ट्रू और फॉल्स। वैसे ये येस और नो टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन एक्सरसाइजेस में किसी भी लेसन में ये ट्रू फॉल्स क्वेश्चन नहीं है। एक ही लेसन में है, एक दो लेसन में ही है, हर लेसन में नहीं है। तो येस और नो टाइप वाले क्वेश्चंस ट्रू और फॉल्स में पूछे जा सकते हैं, तो आपको याद रखना है। तो ये आपको मेरे साथ बोलना है ताकि आपको रीडिंग भी आए और उसकी अंडरस्टैंडिंग भी हो। बोलिए, two most earthquake prone countries in the world are Japan and the Philippines.
पूरा एक साथ रीड करते हैं अभी, अब सिर्फ सुनिए। Two most earthquake prone countries, two most earthquake prone countries in the world are Japan and the Philippines. तो देखिए अर्थक्वेक प्रोन मतलब अर्थक्वेक प्रोन कंट्रीज मतलब ऐसी कंट्रीज जहाँ अर्थक्वेक आना आम बात है। रोज़ छोटे मोटे अर्थक्वेक मतलब अक्सर, रोज़ नहीं लेकिन अक्सर वहाँ छोटे मोटे अर्थक्वेक आते रहते हैं। तो ऐसी दो कंट्रीज़ कौन सी है वर्ल्ड की? जापान और फिलीपींस। फिलीपींस एक कंट्री का नाम है। तो ये हमने लेसन में ही पढ़ा था कि इन दो कंट्रीज़ में बहुत ज़्यादा अर्थक्वेक्स आते रहते हैं। तो ये सेंटेंस करेक्ट है, इसलिए यस। अगर ट्रू फॉल्स में क्वेश्चन आता है, ये सेंटेंस आता है, तो आप लिखेंगे ट्रू। देखिए येस नो में क्वेश्चन आया तो येस ही लिखोगे और ट्रू फॉल्स में आया तो ट्रू ही लिखोगे, क्योंकि हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आंसर लिखना पड़ता है। सेकंड बोलिए मेरे साथ, cyclones and tsunamis cause floods in coastal areas. Yes. अब मीनिंग समझते हैं। साइक्लोन्स मतलब तूफान और सुनामी, साइक्लोन और सुनामीज ये कोस्टल एरियाज में फ्लड्स लाते हैं, बराबर है, इसलिए यस। नेक्स्ट बोलिए, scarcity of water is a major cause of drought. Scarcity of water मतलब पानी की कमी, स्केरसिटी मतलब कमी, पानी की कमी ये ड्राउट का मेजर कॉज है, मुख्य कारण है। मेजर मीन्स मुख्य, कॉज मीन्स कारण, बराबर है। ड्राउट में ऐसी सिचुएशन तैयार होती है ना, पानी की कमी होती है, पानी की किल्लत होती है, बारिश नहीं होती दो तीन मतलब पूरे साल भर या एक दो साल तक, इसलिए यस। सेंटेंसेस चेंज करके भी आ सकते हैं, लेकिन अगर आपको सेंटेंसेस का मीनिंग पता रहे और हर एक वर्ड का मीनिंग पता रहे तो वो क्वेश्चन चाहे फिल इन the blanks में आए या मैच the pairs में आए, टिक द करेक्ट आंसर में आए या आंसर इन वन सेंटेंस में आए, आप आंसर लिख सकते हो। इसलिए ध्यान से सुनो और समझो और याद भी रखो। बोलिए, tsunamis occur आफ्टर, हाँ, after an under sea earthquake hit. अब एक साथ, tsunamis occur after an, sorry, tsunamis occur after an under sea earthquake hit. Occur means आती है, आफ्टर मीन्स के बाद, अंडर सी मतलब समंदर के नीचे, और अर्थक्वेक हिट मतलब अर्थक्वेक का जब धक्का, धक्का, हिट मतलब धक्का। तो समंदर के अंदर जब अर्थक्वेक का हिट होता है, अर्थक्वेक हिट होता है मतलब अर्थक्वेक आता है, तो सुनामीज आती है। सो ये करेक्ट है, इसलिए yes. Okay, so I hope you understood. Last में मैं क्वेश्चंस भी पूछूँगा रिवीजन के लिए, सो आप ध्यान से सुनिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिक द करेक्ट आंसर। तो आंसर में मतलब जब आंसर लिखोगे तो इनके आंसर क्या करना है, ऐसे ऑप्शन, करेक्ट ऑप्शन चूज करना है और क्वेश्चन के आगे आंसर लिखना है और अंडरलाइन करना है उसको। ओके, बोलिए, the intensity of an earthquake is measured on a Richter scale. तो इंटेंसिटी ऑफ एन अर्थक्वेक मतलब इंटेंसिटी मतलब उसकी पावर, अर्थक्वेक की, अर्थक्वेक की पावर कहाँ पर मेजर की जाती है, रिक्टर स्केल। रिक्टर स्केल एक इंस्ट्रूमेंट है और वहाँ पर अर्थक्वेक कितना बड़ा है, बड़ा है, मीडियम है या बहुत कम है, ये मेजर किया जाता है। Second, the effect of an earthquake is greatest at its epicentre. तो ये भी हमने पढ़ा है, ऐसे मतलब पूरे पॉइंट्स सब पढ़े ही है। अब मीनिंग समझते हैं। इफेक्ट मतलब प्रभाव, असर। अर्थक्वेक का सबसे ज़्यादा असर उसके एपिसेंटर पर पड़ता है।
मतलब फोकस क्या होता है? जहाँ से वो अर्थक्वेक निकलता है, मतलब अंदर कुछ हलचल, जहाँ पर हलचल होती है अंदर अर्थ के, उसको फोकस कहते हैं। और उसके जस्ट अबव जो जो प्लेसेस होते हैं उस प्लेस पर अर्थक्वेक का सबसे ज़्यादा असर होता है। और उस अर्थ, उस फोकस के जस्ट अबव के प्रदेश को एपिसेंटर कहते हैं। नेक्स्ट से floods are common in India during the monsoon season. तो फ्लड्स आर कॉमन मतलब जनरली फ्लड्स आते रहते हैं इंडिया में। कब? ड्यूरिंग मतलब किसके दौरान? मानसून सीजन के दौरान। Monsoon means rainy season. Spelling याद रखो, अगर ये question fill in the blanks में आए तो स्पेलिंग याद रखो, M O N S double O N, monsoon. नहीं तो एक बच्चे ने मानुस लिखा था। ओके, तो आप ऐसा नहीं करेंगे। नेक्स्ट बोलिए, volcanoes that have not erupted for many years are extinct volcanoes. Volcanoes that have not erupted, erupted means उनमें से लावा नहीं निकला अभी तक, मतलब बहुत सालों तक, उन्हें एक्सटिंक्ट वोल्केनोज कहा जाता है। वैसे यहाँ पर आधी अधूरी बात बताई गई है, volcanoes that have not erupted for many years, ये आधो आधी अधूरी बात है। उसके बाद भी दो सेंटेंसेस हो सकते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आंसर लिखना है एक्सटिंक्ट वोल्केनोज। अच्छा बता देता हूँ आ, आगे, उसके आगे दो बातें कौन कौन सी होती है। एक प्रकार, एक वोल्केनोज ऐसी होती है जो बहुत सालों से इरप्ट नहीं हुई और आगे भी कोई भी चांस नहीं है कि वो इरप्ट हो जाए। और दूसरी वोल्केनो होती है वो भी बहुत सालों से इरप्ट नहीं होती है, नहीं हुई होती है, इरप्ट नहीं हुई होती है, लेकिन आगे चांसेस होते हैं कि वो इरप्ट हो जाए। तो जिनके चांसेस नहीं होते उनको एक्सटिंक्ट वोल्केनोज कहते हैं, और जिनके आगे इरप्ट होने के चांसेस होते हैं उन्हें डॉर्मेंट वोल्केनोज कहते हैं। तो ये क्वेश्चन कंफ्यूजिंग है, आधा अधूरा है, लेकिन एक्सटिंक्ट वोल्केनोज आप लिख लेना, ठीक है।
Next question B, fill in the blanks. इनके ऑप्शंस आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते, लेकिन हमें तैयार रहना है, हमें एक्सेप्ट करके रखना है कि ऑप्शंस नहीं आने वाले हैं। और ऑप्शंस नहीं आने वाले, इसके लिए आपको स्पेलिंग के साथ लर्न करके रखना है। बोलिए, disaster cause, disasters cause great loss of life and property. Disaster cause great loss of life and property. तो डिजास्टर्स होते हैं वो लाइफ मतलब जान, लोगों की जानें और प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाती है। ओके, स्पेलिंग्स लर्न करना है। P R O P E R T Y, P R O P E R T Y, property, ऐसे लर्न करना है, ठीक है। नेक्स्ट बोलिए, the scientific study of earthquakes is called seismology. The scientific study of earthquakes is called seismology. Seismology की स्पेलिंग लर्न करना है। एस ई <clears throat> बोलिए, S E I S M O L O G Y, seismology learn करना है आपको, ठीक है। बोलिए, a flood may occur when cloud burst. Burst means फूटते हैं, जब क्लाउड फूटते हैं तो फ्लड आते हैं उस एरिया में, क्योंकि वो एक साथ पूरा पानी नीचे आता है। <clears throat> बोलिए, reservoirs should be constructed to store rain water. So reservoirs should be constructed to store rain water. Reservoirs मतलब आर्टिफिशियल लेक्स, बड़े-बड़े जो तालाब बनाते हैं नदी के किनारे, डैम, डैम के पास वगैरह, उनको रिजर्वर्स कहते हैं। तो वहाँ पर रेन का पानी कलेक्ट करना चाहिए ताकि वो ज़रूरत के टाइम हम यूज़ कर सके। So I hope you understood fill in the blanks also. So I hope, uh, मैं जो जो वीडियोस दे रहा हूँ आपको, उनसे आपकी पढ़ाई होती है घर में।
अगर इन वीडियो से आपकी पढ़ाई हो रही है घर में तो ऐसे ही मैंने नवोदय नवोदय एग्ज़ाम के वीडियोस बनाए हैं, जिनको देखकर आप घर से ही नवोदय की प्रिपरेशन कर सकते हैं। मतलब अगर आपने ट्यूशन भी लगाई है, तब भी घर में पढ़ाई करते वक्त आपको कुछ प्रॉब्लम्स आती होगी कि ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है, ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, इस पॉइंट का मतलब क्या होता है, ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते होंगे। तो उन वीडियोस में मैंने हर एक पॉइंट आपको आसान भाषा में समझा कर दिया है और हर एक क्वेश्चन नवनीत पब्लिकेशन की बुक होगी ही आपके पास और वहाँ आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आते होंगे। अगर आते हैं तो उसका सॉल्यूशन आपको घर पे ही मिले, इसके लिए मैं नवोदय एग्ज़ाम के सेल्फ स्टडी वीडियोस बना रहा हूँ। वहाँ पर इतनी आसान भाषा में मैंने समझा कर दिया है कि आप खुद देखकर खुद समझ सकते हैं कि कोई भी क्वेश्चन कैसे सम, कैसे सॉल्व करना है और कोई पॉइंट मतलब हर एक पॉइंट आपको समझ आ जाएगा। ठीक है? तो वो अगर आप वीडियोस मतलब आप नवोदय की पढ़ाई घर में भी करना चाहते हैं तो आप अपने मम्मी पापा से बोल सकते हैं कि विक्रांत सर से वो वीडियोस मुझे चाहिए, मतलब विक्रांत सर से वो वीडियोस मुझे लेकर दीजिए। ओके, वो वीडियोस उन्हीं के लिए है, मतलब जो ट्यूशन नहीं जा सकते लेकिन उनके मम्मी पापा की या आपकी बहुत इच्छा है कि नवोदय विद्यालय में आपका सिलेक्शन हो जाए, तो और जो ट्यूशन जाकर भी जिनको थोड़े थोड़े प्रॉब्लम्स रहते हैं तो घर में ही उनका सॉल्यूशन मिल जाए और घर में ही आपकी अच्छे से स्टडी हो, क्योंकि वहाँ पर मैंने हर एक छोटी छोटी बात आपको समझा कर दी है। बस वो वीडियोज़ आपको ईयरफोन्स लगाकर, हेडफोन लगाकर देखने हैं। तो ये ऐसे करोगे तो आपके घर में ही नवोदय की पढ़ाई हो जाएगी। तो आपको अगर नवोदय की पढ़ाई घर में ही करनी है तो आप अपने मम्मी पापा से कहिए कि मुझे कॉल करिए और मुझसे वो वीडियोस ले लिए, क्योंकि यूट्यूब पर सिर्फ एक वीडियो है, एक लेसन का एक वीडियो, लेकिन एक वीडियो में पूरा लेसन नहीं आता। तो बाकी वीडियोस भी अगर आपको चाहिए तो आप अपने मम्मी पापा से कह सकते हैं कि विक्रांत सर से बात करें। ओके, thank you. अभी क्वेश्चन सी करते हैं। गिव वन, बोलिए, give one word for the following.
बोलिए, the point directly above the focus on the surface of the earth, उसे क्या कहते हैं? Epicentre. E P I E P I C E N T R E, E P I C E N T R E, epicentre. मतलब वो हमने ऑलरेडी ऊपर देखा ही है, लेकिन बता देता हूँ। फोकस मतलब जहाँ पर, मतलब अर्थ के अंदर जहाँ पर गड़बड़ होती है, मतलब लावा इधर उधर मूव होता है, उसे फोकस कहते हैं। और उसके जस्ट ऊपर का हिस्सा, ज़मीन के सरफेस का हिस्सा, वो होता है एपिसेंटर। से people who are worst affected by droughts, people who are worst affected by droughts. Worst मतलब सबसे बुरा, सबसे बुरे, और अफेक्टेड मतलब उसका अफेक्ट, इफेक्ट होता है। तो ड्राउट का सबसे ज़्यादा, सबसे बुरा इफेक्ट किन लोगों पर होता है? फार्मर्स पर। Okay, F A R M E R S, farmers. Third बोलिए, collecting rain water. Collecting rain water, इसे क्या कहते हैं? Rain water harvesting. Rain water की स्पेलिंग तो आपको आती ही है, और हार्वेस्टिंग की स्पेलिंग क्या है? H A R V E S T I N G, H A R V E S T I N G, harvesting. Okay, अब नेक्स्ट बोलिए, cyclones occur in these areas, मतलब साइक्लोन्स इन एरियाज में आते हैं। कौन से एरियाज में? कोस्टल एरियाज। कोस्टल की स्पेलिंग ध्यान में रखो, सी ओ ए है, यहाँ पर ए है। ओके, कोई कोई C O S T A L लिखते हैं तो वो गलत होता है। C O A S T A L, C O A S T A L, coastal areas. Okay, coastal areas मतलब समुद्र के किनारे के जो प्रदेश है वहाँ पर साइक्लोन्स आते हैं। अकर मतलब आना। ये भी वर्ड नवोदय की, नवोदय के जो प्रॉब्लम्स है मैथ्स में, ये वहाँ पर बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। बोलो, a country prone to earthquakes, जापान। मतलब प्रोन मतलब आदि, मतलब जो ऐसा देश जो भूकंप भूकंप का आदि है, मतलब जहाँ पर रोजाना मतलब अक्सर भूकंप आते रहते हैं। कौन सा है? जापान। ये जापान की स्पेलिंग आसान है इसलिए मैंने जापान दिया, नहीं तो दूसरा, दूसरी कंट्री कौन सी है? फिलीपींस। अगर आप लर्न कर सकते हो उसकी स्पेलिंग तो वो भी आप एग्जाम में लिख सकते हैं अगर ये क्वेश्चन आता है तो। ओके, चलिए अभी क्वेश्चन आंसर्स की बारी। अब मुझे बताइए अर्थक्वेक की स्पेलिंग क्या है? आर you ready ना? रेडी हो? बुक बंद करिए ऑनेस्टली, क्योंकि मैं यहाँ देख, देखने वाला नहीं हूँ कि आपने सच में बुक बंद किया है या शुरू है। आप खुद से ऑनेस्ट रहिए। ओके, हमें खुद से क्या रहना है? ऑनेस्ट रहना है, क्योंकि यहाँ पर कोई देखने वाला नहीं है, ना आपके मम्मी पापा देखने वाले हैं, ना मैं देखने वाला हूँ कि बुक ओपन है या बंद है। आप बुक बंद करिए अभी, ठीक है। सो I hope आपने बुक बंद की है। अब मैं आपको एक एक क्वेश्चंस पूछता हूँ, बीच बीच में कोई भी। अब मुझे येस और नो बताइए। येस और no. Scarcity of water is a major cause of droughts. Scarcity of water is a major cause of droughts. Yes, मैं भी आंसर बताते जाऊंगा, लेकिन मुझसे पहले आप बताइए। Next, tick the correct answer. The effect of an earthquake is greatest at its. एक बार question, the effect of an earthquake is the greatest at its, fill in the blank. And option से focus, point, epicentre. Epicentre. Okay, अभी फिल इन द ब्लैंक्स, खाली जगह। हाँ, अब देखो स्टार्ट। खाली जगह should be constructed to store rain water. Yes, आपने जो कहा सही है। रिजर्वर्स, और रिजर्वर्स की स्पेलिंग बता सकते हो? नहीं बता सकते, बताइए। R E S E R V O I R S, R E S E R V O I R S, reservoirs. अब मुझे बताइए, आ, Tick the correct answer. Floods are common in India during the blank season. Blank मतलब खाली जगह। Floods are common in India during the blank season. Yes, monsoon season. Options बताने की ज़रूरत भी नहीं पड़नी चाहिए, इतनी हमारी पढ़ाई होनी चाहिए। ओके, मानसून की स्पेलिंग बता सकते हो? अगर ये question fill in the blanks में आता है और ऑप्शंस नहीं होते हैं तो क्या करोगे? मानसून की स्पेलिंग बताइए। M O N S double O N, M O N S double O N, monsoon. क्या मुझे बता सकते हो रिचर स्केल की स्पेलिंग? रिचर की बताइए, बाद में स्केल, पहले रिचर की बताइए। R I T C H E R, Richter. R I T C H E R, Richter. Scale, S C A L E, scale. Now tell me, collecting water, collecting rain water is called. Collecting rain water को क्या कहा जाता है? Yes, rain water harvesting. R A I N W A T E R, rain water और harvesting, H A R V E S T I N G, harvesting. Okay, so now last question. A country prone to earthquakes. A country prone to earthquakes. Yes, Japan. Easy है इसलिए जापान बताया आपने। J A P A N, Japan. और फिलीपींस की, फिलीपींस की स्पेलिंग लर्न की आपने? P H I L I double P I N E S, P H I L I double P I N E S, Philippines. तो ऐसे जो डिफ़िकल्ट है वो करने की कोशिश करना है। आसान भी आपको याद रखने हैं, लेकिन जो डिफ़िकल्ट है वो एज अ चैलेंज लेना है। जो आंसर्स बड़े हैं, छोटे-छोटे आंसर तो कोई भी लर्न कर सकता है, वो भी करने हैं, लेकिन जो बड़े-बड़े आंसर्स है वो भी उनको एज अ चैलेंज लेना है कि मैं ये लर्न करके दिखाऊंगा।
और I hope आपने खुद कुछ, खुद के सामने चैलेंज रखा हुआ है कि मैं नवोदय एग्ज़ाम पास करके दिखाऊंगा। तो उसी की पढ़ाई के लिए मैंने वो वीडियोस बनाए हैं, self study videos. Navneet publication का हर एक पॉइंट, नवनीत पब्लिकेशन की जो नवोदय की बुक है वहाँ का हर एक पॉइंट आपको समझ आएगा उन वीडियोस में, और हर एक क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना है, उसका जो वो आंसर आया तो कैसे आया, लास्ट में सिर्फ आंसर है डायरेक्ट, ये ऑप्शन सही है, ये ऑप्शन सही है, लेकिन मैंने उन वीडियोस में सॉल्व करके दिखाया है कि उसका वो पर्टिकुलर आंसर क्यों आया, और उस तरह का क्वेश्चन अगर आता है वैल्यू चेंज करके तो कैसे सॉल्व करोगे, ऐसा मैंने पूरे डिटेल्स में वहाँ समझाया है। तो अगर आपको वो वीडियो चाहिए तो आप अपने मम्मी पापा से बोल सकते हैं कि विक्रांत सर से वो ले लीजिए, क्योंकि मैंने वो वीडियोस आप ही के लिए बनाए हैं ताकि आप घर में नवोदय की तैयारी कर सकें। तो I hope ये वीडियो आपको समझ आ चुका होगा और ओरली मैंने जो टेस्ट ली उनके आंसर्स भी आपने दिए होंगे। इसके लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स हम अगले वीडियो में करेंगे। ओके, तब तक के लिए नमस्कार।